अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बात करूंगी बेसिकली वाटर इनटेक के हवाले से कि दिन में कितना पानी पीना चाहिए। स्पेशली अगर हम weight loss journey start करते हैं तो उसमें हमें ठंडा पानी पीना चाहिए या फिर गर्म पानी पीना चाहिए। कुछ लोगों में ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। कुछ लोग कहते हैं कि ठंडा पानी पीने से weight loss में कोई प्रॉब्लम नहीं होती और जल्दी होता है, रैपिडली weight loss होता है। वाटर न सिर्फ weight loss करने में बल्कि हमारे डेली फंक्शंस, ऑर्गन्स की हेल्थ के लिए, गुर्दों की हेल्थ के लिए, हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। एम्प्टी स्टमक ल्यूक वार्म वाटर न सिर्फ हमारी बॉडी को डिटॉक्सीफाई करता है बल्कि गट हेल्थ से रिलेटेड जितने भी इश्यूज़ होते हैं वो सब रिजॉल्व करता है। तो सुबह उठते सारी अगर आप सादा पानी नहीं पीना चाहते तो उसमें कोई न्यूट्रास्यूटिकल ऐड कर लें। अगर आपको पीसीओएस की प्रॉब्लम है तो उसमें नीम गर्म पानी में हाफ टी स्पून आप हल्दी ऐड करके वो पी सकते हैं। अगर आप weight loss journey start करना चाहते हैं लेकिन आपको मैदे में तेज़ाबियत का इशू है तो आप वन टीस्पून सौंफ रात को पानी में भिगो के रखते हैं, सुबह वो पानी छान कर आप पी लें, उससे भी आपको अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे weight loss में। अगर आप शुगर के मरीज़ हैं, यानी अगर आपको डायबिटीज़ का इशू है तो आप दालचीनी या ज़ीरा पानी में शामिल कर दें रात को, वो पानी आप सुबह छान कर पी लें। सौंफ, ज़ीरा और दालचीनी, इसमें अमेजिंग क्वालिटीज़ होती हैं weight loss करने के हवाले से। ये मेटाबॉलिज्म को फास्ट करती हैं, आपका खाना जल्दी हज़म होता है और आपको डाइजेशन सिस्टम में किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं होती, इसलिए आपका वेट तेज़ी से रिड्यूस होता है। अगर बॉडी में किसी भी किस्म की ब्लोटिंग हो गई है, स्वेलिंग हो गई है तो उसको दूर करने के लिए आप बॉडी को डिटॉक्सीफाई करें। डिटॉक्सीफाई करने के लिए आपको चाहिए कि आप डिटॉक्स वाटर रेडी करें। डिटॉक्स वाटर रेडी करने के लिए आपके पास एक शीशे का जग होना चाहिए। ये डिटॉक्स वाटर आप शीशे के जग में ही रेडी करेंगे, प्लास्टिक के जग में आप इसको रेडी नहीं करेंगे। एक जग आप पानी का लें, उसमें आप एक कुकम्बर ऐड कर दें, थोड़ा से मिंट लीफ ऐड कर दें। इसके बाद आप इसमें जिंजर ऐड करें। जिंजर आपकी मेटाबॉलिज्म को फास्ट करता है, आपको डाइजेशन सिस्टम में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है और आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं रहने देता। कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम जिन लोगों को होती है उनका वेट कभी भी तेज़ी से रिड्यूस नहीं होता बल्कि वेट गेन होता है। तो अगर आप अपना weight loss करना चाहते हैं तो आपको चाहिए कि ये डिटॉक्स वाटर दिन में यूज़ करें। थोड़ा सा आपको हेल्दी डाइट की तरफ आना पड़ेगा। नीम गर्म पानी अपनी रूटीन में शामिल करें। नीम गर्म पानी वैसे भी डिहाइड्रेशन का शिकार जो लोग होते हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बॉडी को हाइड्रेट रखता है। ल्यूक वार्म वाटर में अगर आप लेमन ऐड करके पीते हैं तो वो आपकी न सिर्फ विटामिन सी की कमी को पूरा करता है बल्कि आपकी स्किन भी फ्रेश हो जाती है और weight loss करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। इससे कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम भी रिजॉल्व होती है। एक रिसर्च के मुताबिक नीम गर्म पानी अगर आप खाने से आधा घंटा पहले एक गिलास नीम गर्म पानी पीते हैं तो weight loss करने में आपको बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे, बहुत ही रैपिडली आपका weight loss होगा।
और इसके अलावा जिन लोगों को क्रैम्प्स की प्रॉब्लम होती है तो अगर वो नीम गर्म पानी पीते हैं तो उनकी ये प्रॉब्लम भी रिजॉल्व हो जाती है, उनके अंदर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाती है। ल्यूक warm water वो हमारी बॉडी को हाइड्रेट भी रखता है। इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम भी रिजॉल्व करता है। इसके अलावा हमारे वेसल्स को श्रिंक नहीं होने देता। इसके अलावा इसके और बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन ठंडा पानी सिर्फ़ और सिर्फ सूथिंग रिफ्लेक्ट देता है, यानी आपकी प्यास को बुझाने का काम करता है। इसके अलावा इसका कोई काम नहीं है, जबकि ठंडा पानी इसके बरक्स नुकसानदा साबित होता है। आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम भी फेस करनी पड़ती है, यानी कि अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहेगी तो आपका वेट कभी भी नहीं गिरेगा, बल्कि गेन ही होगा, गिरेगा कभी नहीं। इसके अलावा ठंडा पानी आपके वेसल्स को श्रिंक करता है। इसके अलावा ठंडा पानी आपको डिहाइड्रेट करता है। अगर आप तेज़ी से वज़न कम करना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप नीम गर्म की जगह पे गर्म पानी अपनी डेली रूटीन में शामिल करें। गर्म पानी आपको रैपिडली weight loss करने में हेल्प करता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।